नमस्कार दोस्तों, आपको पता है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत चाइना ने काफी बड़ी मात्रा में जो फाइनेंस है इंडियन ओशंस आइलैंड नेशंस पर करने की कोशिश की है। स्पेसिफिकली हम यहां पर बात कर रहे हैं sri lanka की, और ऑलरेडी डेट ट्रैप के चलते sri lanka का जो हम्बनटोटा पोर्ट है निन्यानवे साल के लिए अक्वायर कर लिया गया है चाइना के द्वारा। अब इन सभी परिस्थितियों को देखते हुए भारत और कई सारे जो देश हैं वो कंसर्न्स हैं इन सारी चीज़ों को लेकर, और इसी चीज़ को देखते हुए भारत, जापान और sri lanka के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ था 2019 में रिगार्डिंग colombo port project के ऊपर। अब colombo port में बता दूं आपको, sri lanka का one of the largest port है, सबसे ज्यादा पोर्ट है इस पूरे रीजन में। इनफैक्ट अगर आप देखेंगे भारत के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट है, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। अब इस पूरे पोर्ट में आपको कई सारे टर्मिनल मिलेंगे। यहां पर एक पर्टिकुलर जो ईस्टर्न साइड वाला टर्मिनल है उसको डेवलप करने के लिए एक एग्रीमेंट हुआ था, लेकिन ये एग्रीमेंट के बाद अभी तक कोई भी चीज फॉरवर्ड नहीं हुआ है, ये आगे नहीं बढ़ा है। इन्हीं सारी चीजों को देखते हुए भारत ने यहां पर अपील किया है sri lanka से कि जल्द से जल्द हमें इसे इंप्लीमेंट करने की आवश्यकता है। तो यहां पर मैं आपको बताऊंगा कि ये पूरा मामला है क्या, colombo port का सारा परिस्थिति कहां से आया, मैप पर भी देखने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो दोस्तों पिछले वीक की बात है, यहां पर भारत ने बेसिकली एक तरह से पुश किया है sri lanka को ताकि जल्द से जल्द ये जो ईस्ट कंटेनर टर्मिनल है, ये एक ईसीटी डेवलपमेंट project कहा जाता है, जो कि sri lanka के colombo port का एक पार्ट है। ठीक है, मैं अभी आपको मैप में दिखाऊंगा, ये पूरा जो colombo port है उसका एक पर्टिकुलर पार्ट है जिसको कहा जाता है ईस्ट कंटेनर टर्मिनल। अब ये बेसिकली इसको डेवलप करने के लिए और बड़ा करने के लिए, बेहतर फैसिलिटीज लाने के लिए 500 मिलियन डॉलर का डील हुआ था sri lanka, india और जापान के बीच में। लेकिन ये सारी चीजें अभी तक ये स्टार्ट नहीं हो पाई हैं। 2016 से ये पूरा रुका हुआ है, स्पेशली sri lanka के अंदर जो पॉलिटिकल टर्मॉइल है इन सारी चीजों को देखते हुए। लेकिन सबसे पहले दोस्तों हम यहां पर मैप में देख लेते हैं हम कौन से पर्टिकुलर पोर्ट की बात कर रहे हैं। तो आपको पता ही होगा भारत के जस्ट नीचे हमें देखना होगा, यहां पर है आपका sri lanka, और ये जो पोर्ट ऑफ colombo है आप देख सकते हो काफी बड़ा ये पोर्ट है और कैपिटल भी है, यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं। और ये है आपका पोर्ट ऑफ colombo. ये मैं आपको सैटेलाइट पिक्चर के माध्यम से भी दिखा देता हूं। यहाँ पर आपको कई सारे टर्मिनल मिलेंगे। एक टर्मिनल तो ऐसा भी है जो कि चाइना ने पूरी तरह से इसको एक्वायर किया हुआ है और चाइना का जो हिस्सा है उसमें 85 परसेंट है। तो ऑलरेडी चाइना का हिस्सा इसमें ऑलरेडी है और भारत भी कोशिश कर रहा है कि वो जो अपना जगह है उसको यहाँ पर लूज ना करे। इसके अलावा इनफैक्ट मैं आपको ये भी बता देता हूं कि जो हम्बनटोटा पोर्ट है वो एक्चुअली किधर है, ये आप देख सकते हो, ये है आपका हम्बनटोटा पोर्ट। ये भी एक इंपॉर्टेंट पोर्ट है, लेकिन उतने ज्यादा शिप्स नहीं आते जितने आपको colombo port पर देखने को मिलेंगे। इसी के जस्ट अबव मैं आपको एक और चीज दिखाता हूं, ये आप देख रहे हो मताला एयरपोर्ट। ये जो एयरपोर्ट है ये भी यहाँ पर भारत कोशिश कर रहा है कि ये उसके अंडर मिले, लेकिन टर्मोइल की वजह से चीजें नहीं हो पा रही हैं। इसके अलावा यहां पर मैं आपको एक और जो पोर्ट है गले एयरपोर्ट, ये भी एक इंपॉर्टेंट पोर्ट है, लेकिन जैसा मैंने बताया जितना ज्यादा इंपॉर्टेंट आपका colombo port है, यहां पर काफी ज्यादा ट्रांसशिपमेंट होता है इस पर्टिकुलर पोर्ट के थ्रू। और यहां पर और अच्छे से आप देख सकते हो इस पर्टिकुलर मैप में, ये रहा आपका पोर्ट ऑफ colombo, उसके नीचे गले पोर्ट है, यहां पर हम्बनटोटा पोर्ट है और बाकी भी अगर आप पोर्ट देखना चाहो तो आप यहां पर देख सकते हैं। तो यहां पर थोड़ा सा हम जानते हैं colombo port का जो project है ये कैसे साइन हुआ। देखिए 2019 की बात है, यहां पर भारत, जापान और sri lanka के बीच में डील साइन हुआ और कोशिश की गई कि जो डीप सी कंटेनर टर्मिनल है वो बनाने की कोशिश की जाएगी इन तीनों पार्टीज के द्वारा, स्पेशली भारत और जापान मिलकर इसको बनाएंगे। अब देखिए डीप सी कंटेनर टर्मिनल का अर्थ ये हुआ कि जो बड़ी बड़ी शिप्स हैं वो आराम से आराम से आ सकती हैं और यहां पर जो ट्रेड है वो बढ़ सकता है, क्योंकि जितना ज्यादा डीप होगा उतना बड़ी शिप्स यहां पर, उतने हैवी शिप्स हम ला सकते हैं और इसी का ये मेन महत्व है। और ये सब चीज करने का एक सबसे बड़ा कारण यहां पर यह था कि निन्यानवे साल के लिए जो चाइना के द्वारा हम्बनटोटा पोर्ट लिया गया है उन सारी चीजों को देखते हुए, और ये जैसे मैंने बताया इसका नाम है ईस्ट कंटेनर टर्मिनल। तो यहां पर आपके मन में एक सवाल आ सकता है कि भारत का इस पर्टिकुलर टर्मिनल के ऊपर कितना हिस्सा होगा। ध्यान रखना पूरे colombo port पर हिस्सा नहीं होगा, लेकिन ये जो पर्टिकुलर ईस्ट कंटेनर टर्मिनल है इसमें बताया गया कि sri lanka मेजॉरिटी स्टेक रखेगा, 51% स्टेक तो sri lanka के पास ही होगा और जो जापान और भारत है उनके पास 49% स्टेक होगा। अब इसमें भी एक इंपॉर्टेंट चीज है कि जो जापान का रोल है वो बेसिकली ज्यादातर फंडिंग की वजह से है और बाकी का जो मैनेजमेंट है और ज्यादातर चीजें हैं वो भारत ही देखेगा। इस यही तीन पार्टीज में यहां पर एग्रीमेंट हुआ था। इसका मेन इंपॉर्टेंस क्या है? इंपॉर्टेंस जैसे कि मैं आपसे बता रहा था कि जो चाइना का इन्फ्लुएंस लगातार बढ़ता जा रहा है और जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के थ्रू यहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर पुश करने की बात कही जा रही है चाइना के द्वारा, उसके इन्फ्लुएंस को कम करना। और इसके अलावा भी मैं आपको बता दूं कि sri lanka पोर्ट अथॉरिटी के द्वारा बोला गया है कि जो colombo port है, जो ट्रांस शिपमेंट बिजनेस होता है उसमें 70% जो बिजनेस है दोस्तों वो भारत से रिलेटेड है। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि ये जो colombo port है अगेन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन sri lanka के अंदर पिछले कई सालों से लगातार कंसर्न्स आए हैं चाइना का इन्वेस्टमेंट देखते हुए। यहां पर आप देख सकते हो कि 2015 में जो चाइना का इन्वेस्टमेंट था sri lanka के अंदर, उस समय पूरा इलेक्शन चल रहा था और ये काफी सेंसिटिव मुद्दा बन गया था। और यहां पर भारत और यूएस ने भी लगातार कई सारे वॉइसेस रेज किए थे जो जिस तरह से डेट ट्रैप में फंसता जा रहा था चाइना। और फाइनली आपको पता है कि हम्बनटोटा पोर्ट देने के बाद तो ये जो वॉइस है और भी ज्यादा गहरा गया। इसके अलावा सिर्फ चाइना ही नहीं, भारत भी जैसे जैसे धीरे धीरे इन्वॉल्वमेंट होने लगा sri lanka के अंदर, इसको लेकर भी वहां पर जो ऑपोजिशन है और बाकी पार्टीज हैं वो भी अपने वॉइस रेस करने लगे कि चाइना, भारत या फिर किसी भी फॉरेन कंट्रीज को हम जो हिस्सा लगातार देते जा रहे हैं वो यहाँ पर नहीं देना चाहिए। लेकिन यहाँ पर स्पेसिफिकली colombo port project को लेकर आपके मन में सवाल आ सकता है कि आखिरकार ये आगे क्यों नहीं बढ़ रहा है। देखिए 2019 में ये डील साइन हुआ था भारत, जापान और sri lanka के बीच में, लेकिन इसी साल जुलाई 2020 में आप यहां पर न्यूज देख सकते हो, India's Colombo port east container terminal project in trouble. ये बेसिकली आपकी जुलाई की बात है। यहां पर जो प्रेसिडेंट हैं राजपक्षा, गोटबया राजपक्षा, उन्होंने एक ऑर्डर जारी किया ताकि इस project को वापस से रिव्यू किया जा सके और रिव्यू करने के लिए एक कमेटी बनाई गई, लेकिन उसके बाद से कोई भी मूवमेंट नहीं हो पाया है यहां पर। और एक और कंसर्न यहां पर यह भी बताया जा रहा है कि जो पूरे colombo port के आसपास लोग रह रहे हैं, वर्कर्स काम कर रहे हैं, वो काफी ज्यादा स्ट्राइक कर रहे हैं इस चीज को लेकर। उनका मानना है कि sri lanka का जो colombo port है वो 100% sri lanka सरकार के पास रहे, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि कहीं उनकी जॉब नहीं चली जाएगी। ये सारे कंसर्न्स लगातार बचाए जा रहे हैं, इसी की वजह से जो पूरा सिचुएशन है वो आगे नहीं बढ़ पा रहा है। अब क्योंकि यहां पर चीजें मूव नहीं कर रही थी, इसी को देखते हुए भारत ने पिछले वीक यहां पर वॉइस रेज किया और sri lanka से अनुरोध किया कि आप जल्द से जल्द, अगर आप चाहते हो भारत sri lanka के टाइज बेहतर हो, तो ये जो पर्टिकुलर project है ये हमारे लिए भी इंपॉर्टेंट है, आप इसको जल्दी स्टार्ट करने की कोशिश करिए। ये बयान बेसिकली जो हमारे हाई कमिश्नर हैं sri lanka के अंदर गोपाल बागले जी, उन्होंने यहां पर बयान दिया इसके बारे में। लेकिन एक और चीज है कि सपोज चीजें मूव नहीं हो पाती हैं colombo के ऊपर, तो क्या भारत इसी चीज के ऊपर डिपेंडेंट होगा? जी नहीं, भारत ने भी कोशिश किया है कि यहां पर एक ऑल्टरनेटिव निकालने की कोशिश की जाए और इसी को देखते हुए यहां पर डीप वाटर पोर्ट बनाने की कोशिश की जा रही है colombo port के पास ही, जिसका नाम है port of Vizhinjam. I don't know how to pronounce it, but port of Vizhinjam यहां पर बताया जा रहा है। एग्जैक्ट लोकेशन मैं आपको दिखा देता हूं, ये आप देख सकते हो, ये आपका colombo port और यहां पर जो त्रिवेंद्रम है केरला में, यहीं पर आपको मिलेगा पोर्ट ऑफ विझिंजम। तो ये बेसिकली अगर तैयार हो जाएगा पूरी तरह से, क्योंकि ये भी डीप वाटर पोर्ट बताया जा रहा है और इसकी वजह से काफी बड़े बड़े शिप्स यहां पर आ सकते हैं और जो भारत का डिपेंडेंस है sri lanka और बाकी पोर्ट्स के ऊपर वो कहीं ना कहीं कम हो सकता है। और इसके अलावा भी भारत ने वन बिलियन डॉलर का project स्टार्ट किया है निकोबार आइलैंड्स में, ताकि यहां पर भी हम अपने शिप्स को उतार सकें। तो एक ये सारी चीजें ऑल्टरनेटिव बेसिस पर करने की कोशिश की जा रही है। तो आई होप दोस्तों यहां पर जो न्यूज आई है कि भारत पुश कर रहा है sri lanka को कि ये जो पर्टिकुलर project है इसको जल्द स्टार्ट किया जाए, यहां पर सभी कुछ आपको समझ में आ गया होगा। क्योंकि हम sri lanka की बात कर रहे हैं और रिसेंटली Prelims के exam में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्वेश्चंस आए थे रिलेटेड टू जो ट्रेड होता है आपस में दो कंट्रीज के बीच में, तो उसी से रिलेटेड यहाँ पर मैंने तीन स्टेटमेंट डाले हैं। क्या आप मुझे बता सकते हो कौन कौन से स्टेटमेंट राइट हैं? इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो तो इसका एक्सप्लेनेशन और आंसर टेलीग्राम से आप ले सकते हैं। मैं लगातार कई सारे एमसीक्यूज डालता रहता हूं अपने स्टोरीज फॉर्म में, आप यहां पर इसको कैच कर सकते हैं। अगर, अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं दोस्तों, दिवाली सेल चल रही है, even you can use Ankit ten code, यहां पर आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया हो। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much.